आज से 5 साल पहले मैंने अपनी स्टॉक मार्केट की जरनी स्टार्ट करी थी एंड टेकनिकल इनालेसिज में मैंने इंटर करा था सबसे पहला पैटर्न जो मैंने सीखा था मैं क्योंकि बहुत सारी युट्यूब वीडियोज और CNBC आवास को फॉलो करता था तो सबसे पहला पैटर्न मैंने सुना था फ्लाग अन पूल पैटर्न जिसके ऊपर ये विबिनार स्टेट है इस फ्लाग पूल पैटर्न के ऊपर मैंने बहुत सारी रिसरच करी मैंने मोर दें 20 प्लस वीडियो यूट्यूब के अंदर देखी एक फैक्टर मुझे निकलने को मिला कि अगर मार्केटिक अप्मूव में एक रींच बना रखी है और अगर उपर ब्रीक आउट होता है तो हमें बाय करना है ब्रीक डाउन में हमें शॉर्ट करना है दो तरीकी की फ्लाग पूल पाटन होते हैं बुलिश और बियरिश बट आफ्टर इडिफाइंग दिस और जब मैंने मार्केट के अंदर अपना सबसे पहला ट्रेड लिया था दी एच एफल के अंदर और वो भी फ्लाग पाटन इडिफाई करके तीन महीना लगा था मैंने फ्लाग पाटन को इडिफाई करा उसके बेशिस पे ट्रेड लिये बट ओवर अल जो मेरा क्वाटर का प्रॉफिट था वो इन दे सेंस लॉस में कंवर्ट हुआ था तो अब जब मैंने चेक करा कि एक पाटन अगर मुझे प्रॉफिट नहीं कमगा के दे पा रहा तो लेट जबार सुनते रहते हैं human psychology बहुत important होते हैं अगर आपकी psychology strong नहीं है तो आप market के अंदर पैसा कवा सकते हो बट तब मैंने अपनी market के अंदर खुद research करी particular stock के खुद research करी and मुझे पता चला कि market या human psychology से पहले आपको particular stock या script की psychology को समझना बहुत ज़ादा important है and तब मैंने अपना decision लिया and मैंने खुद thoroughly flag and pull pattern के उपर study करी for example मैंने reliance का chart पकड़ा था and उसको मैंने past में अगर 10 flag and pull pattern मने है तो उन सब को study करा कि कब false breakout हुआ कब अपने targets तक रीच नहीं कर पाई कब stop loss को hit करके उपर गई क्या reason था क्या वहाँ पर volatility हो रही है क्या वहाँ पर contraction हो रहा है उसके basis पे उसकी psychological understand करते हुए मैंने एक ऐसा webinar आपको किसा में लेकर आया हूँ जहापर मैं आपको बताने वाला हूँ कि flag pattern actual में दो तरीके के नहीं छे तरीके के होते है और छे तरीकों को कैसे implement करना है कौन से market structure पे कौन सा flag and pull pattern को use करना है किस तरीके से ऐसे targets identify करना है जिसमें 88% accuracy हो अगर वो breakout दे तो हमारा target achieve करें and किस level पे stop loss maintain करना है कैसे trail करना है and quantity distribution कैसे करना है quantity allocation is very important होता क्या है आप लोग 100 quantities हम लोग ले लेते हैं उसके बाद हम लोग wait करते है exactly अपने target तगरीच करने के and वो नीचे आदाता है थोड़ा पहले तो वहाँ पर distribute करना है किस levels पे exit करना है इस webinar पर आपको को इत्ती advanced learning मिनने वाली है कि आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को पहलने वाला है इस particular course के अंदर इस particular webinar के अंदर आप लोगों को human psychology से पहले कैसे आप एक stock या chart pattern की psychology को समझोगे उस पे पूरा focus करना जाएगा because human psychology work आती है जब आप trade execute करते हो और trade execute किसके basis पे करते हो चार्ट पाटर्न और चार्ट को समझने की बीचिस पे जब तक आप चार्ट पाटर्न की psychology को समझ जाओगा और सको master कर लोगे आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ने वाली है तो जोड़िया हमारे साथ इस पर्टिकुलर विबिनार के अंदर and definitely it's worth it आप लोगों को बहुत कुछ समझ भाएगा plus it's a mini bag guarantee तो you don't have to worry अगर आपको definitely समझ में नहीं आता तो आप money bag guarantee through अपने पैसे ले सकते हैं so please join we are waiting for you so guys हम लोग अपने landing page पे आच चुके हैं flag and pole के webinar पे and यहां पर आप देख सकते हैं आपको सारे details provide हो जाएंगे learn the right way of trading the flag and pole pattern that will help you definitely make an extra 1 lakh every month इस पर बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है अगर आप लोगों को पढ़ने का जादा मनने करता तो आप यह video भी देख सकते हैं इस पर आप लोगों को सब कुछ समझ में आ जाएगा जो जो मैं बताने वाला हूँ और इससे भी आपको सारी knowledge मिल जाएगी हमारे इस वरक्शोप से रिलेट है त्री आर्स टोटल वरक्शोप होगा 31st of November 12th to 3 p.m. के आसपास है और इसको आप डेफिनिट्ली अटेंड कर सकते हैं ऐसे वरक्शोप लागर पोल से रिलेटेड मैंने पास टू इयर्स के अंदर बहुत करें और आप देख सकते हैं पूरी चीजों को आप रीट कर सकते हैं different types of six different types of flag pattern आपको सीखने को मिलने वाले हैं इसके इलाबा आप देख सकते हैं total 17 points हैं जो आम लोग कवर करने वाले हैं total 17 points in flag and pull pattern आप लोगो अगर YouTube पे अभी सर्च करेंगा गूगल पे सर्च करे जरूर करेगा लिंक पर आपको इतना कुछ सीखने को मिलेगा इस अगर आप नीचे देखेंगे तो बहुत सारे लोगों ने हमें अल्रेडी बता रखा था कि वर्क्शॉप उन्हें कैसा लगाता कुछ प्रॉफिट्स भी उन लोगोंने भीजे थे फॉरेक्स पे यह काम करता है गाइस और एक स्क्रिप्टो सर जगा काम करता है इसके अलाव आपको लगता है कि आप यह वर्क्शॉप पे कुछ ज्यादा नहीं सीख पाएं या यह और रिडी कंटेंट यूट्यूब यह गूगल में आप लोगों को फ्रीयो ऑफकॉस्ट मिल रहा था तो आप हमारे पैसे दुबारा रिफर्ट ले सकते हैं कुछ कुछन्स है जो डेफनेटली आप लोग पूच सकते हैं उनकी आल्रेडी आंसर है तो एक बार थोरली रीट करिए फाइव फॉर नाइटी नाइन रूपीस का गाइस डेफनेटली जित्ता का पीजा आप लोग और करते होगे तक आप लोगों को यह वरक्शॉप देखने को बल रहा है और आप लोगों को बिल्कुल पेशेंस ली देखना होगा विकॉस इस पे उन लोगों के लिए पर्टिकलर वरक्शॉप कंड़क करा जा रहा है जो को अल्रेडी फ्लाग पॉल पाटन पे ट्रेड करते हैं उन्लो फ्लाग पॉल पाटन को और रेगुलर बेसे यूज करते हैं बट यह टेकनिक के थ्रू उन लोग ने इंप्रूफ कर रहा है तो इस पर्टिकलर वेबनार को जरूर एटेंड करेगा अगर किसी को कुई पैटन सीखना भी है जिससे वो स्टार्ट करना चाहता है स्टॉक मार टेकनिकल अनलेसिस की जर्ने को तो भी यह लोग जोड सकते हैं इन पर्टिकलर वेबनार पर यहां पर मैं बेसिक फ्लाग और पॉल बाटन से बताऊंगा किस तरीके से बेसिक टू एडवांस तक जा सकते हो कैसे मार्केट की साइकलोजी को आप समझ सकते हैं डेफिनेटल क्यों आप से गार्या को फिर आप सीट विपार शाथ जाएं रहा है और लास देटल अाप्ला फो यह था देशन वेड़ा है आप सा यह था लूए नवेबर दिटल पॉल फो तुन यह था जावर्ट गूंट ट्वीट अन्यूट मूंट आप यह था जाएं आप यह बाट झाल झाल